हेलो एवरीवन, इस रीडिंग में ये चेक करेंगे आपके जो पर्सन हैं उनकी ट्रू रियल फीलिंग्स क्या है, क्या चाहते हैं आपसे, उनका इंटेंशंस क्या है आपके लिए, यही चेक करेंगे गाइस। रीडिंग आपसे मैच हो भी सकती है, नहीं भी हो रहे तो जान जाइए आपके लिए बनी है, नहीं हो रही है तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के रीडिंग स्टार्ट करते हैं। आपके पर्सन का रियल ट्रू फीलिंग्स क्या है, क्या है उनका इंटेंशंस, असली इरादा क्या है। आपके पर्सन का रियल ट्रू फीलिंग्स क्या है, क्या है उनका ट्रू इंटेंशंस आपको लेकर। टेन ऑफ स्वर्ड्स, ठीक है। एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आप इस एनर्जी में हो तो, अगर ये आपकी एनर्जी नहीं है तो आपकी पर्सन की एनर्जी है, वैसा वैसा भी रीडिंग होती है जिसको आपको समझना है, ठीक है। तो देखिए इनमें से जो मैं आपको बताने जा रही हूँ इनमें से कौन सी आपकी एनर्जी है, ठीक है। क्योंकि मैं देख पा रही हूँ कोई एक पर्सन केयरलेस हो रहा है, केयर फ्री हो रहा है, और कोई एक पर्सन बहुत ज़्यादा हर्ट हो रहा है सामने वाले पर्सन के केयरलेस केयर फ्री एनर्जी से, ठीक है, उसके इग्नोर करने से। तो कोई एक पर्सन यहाँ पर काफ़ी मुझे दर्द में दिखाई दे रहा है, पेन में दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये रिश्ते को एंड करके चला गया है टोटली, या चली गई है, ठीक है। इन्होंने ऑलरेडी आपसे कह रखा है कि मैंने, मेरे तरफ से ये रिश्ता एंड है, ठीक है। ये पर्सन किसी और के साथ जा रहे हैं, किसी और की ओर अट्रैक्ट हो गए, थर्ड पार्टी सिचुएशन है, ओके। हाथ में फूल लिए, ये पर्सन किसी और की ओर अट्रैक्ट हो गए, किसी और की ओर जा रहे हैं, किसी और के साथ रिलेशनशिप में जा रहे हैं, आपके साथ रिश्ते का एंड करके। तो आप इनका इंतज़ार करके क्या कर रहे हो, क्योंकि इन्होंने तो अपने साइड से रिश्ते का एंड कर दिया है, ये पर्सन किसी और के साथ है, आपको ऑलरेडी ये बात पता है, तो आपको पता है कि यहाँ पर क्या करना है। और कुछ लोग ले ये आपकी एनर्जी हो सकता है कि आप बेपरवाह हो रहे हो, ठीक है। इनको ऐसा लग रहा है कि आप केयर फ्री केयरलेस हो रहे हो इनके प्रति, इस रिश्ते के प्रति, और आपका लापरवाही, आपका केयर फ्री केयरलेस एनर्जी इस पर्सन को हर्ट कर रहा है, ठीक है। ये चाहते हैं कि इन पर थोड़ा सा ध्यान दो, थोड़ा सा फोकस करो, करियर इंपॉर्टेंट हो सकता है, कोई और लोग आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, पर ये आपके लव हैं। इनके इमोशंस का, इनके इनके इमोशंस का, इनके दिल का ख्याल रखो आप कि आपको कितना चाहते हैं ये। आपका कुछ एनर्जी आपका इग्नोर करना, आपका इग्नोर करना, केयर फ्री एनर्जी इस पर्सन को बहुत हर्ट करती है। आप समझो, आप समझो इस चीज़ को। तो देखिए इनमें से कौन सी एनर्जी आपकी है, ठीक है।
अगर इस पर्सन ने आपके साथ रिश्ते का एंड कर दिया है तो समझिए गाइस आपको मूव ऑन करने की ज़रूरत है, क्योंकि उन्होंने भी मूव ऑन कर लिया है, ठीक है। ये पर्सन किसी और के साथ आगे बढ़ रहे हैं, तो ऐसे पर्सन का वेट करना, इंतज़ार करना सही नहीं है, ठीक है। आपको इनके बिहेवियर, एक्शंस, रिएक्शन से पता चल रहा होगा कि पर्सन कैसे हैं, इनकी एनर्जी क्या है, ठीक है। और क्या सोचते हैं पर्सन आपके बारे में, इनकी रियल TRUE FEELINGS क्या है, चाहते क्या हैं आपसे। मजिशियन, कुछ लोग लिए जैसे कि मैं फील कर पा रही हूँ कि ये पर्सन आपके साथ विक्ट्री चाहते हैं, सक्सेस चाहते हैं, पाना चाहते हैं, आपको अचीव करना है, चेंजेस चाहते हैं, ठीक है। हो सकता है कि पहले की ये एनर्जी है जहाँ पर आपके पर्सन केयरलेस, केयर फ्री हो गए थे, जिम्मेदारियों से भाग रहे थे, मैरिज से भाग रहे थे, रिस्पॉन्सिबिलिटी से भाग रहे थे, ठीक है। ये पर्सन हर वक्त आपको ब्लेम करते थे कि आप डोमिनेट कर रहे हो, आप डोमिनेटिंग, कंट्रोलिंग हो रहे हो, ठीक है। आपका कुछ कहना भी इस पर्सन को ऐसा लगता था कि आप इनको कंट्रोल कर रहे हो, ओके। तो जब आपसे दूर गए हैं तो एहसास हो गया है कि आप क्या हो, कैसे हो, ओके। तो अब ये पर्सन चेंजेस चाहते हैं। ये जो एंड हुआ है आपके रिश्ते का, ये पर्सन फिर से आपका साथ चाहते हैं, समय को बदलना चाहते हैं, सिचुएशन में चेंजेस चाहते हैं। कुछ लोग ले ये पर्सन, आप लोग ले ये पर्सन आप में चेंजेस चाहते हैं, चाहते हैं कि आप थोड़ा सा चेंज हो इनके लिए, आपके रिश्ते के लिए। आपकी कुछ बातें, कुछ एक्शंस, रिएक्शंस इनको हर्ट करती है, तो इनके लिए पोलाइट रहो, इनके लिए इनसे सही से बात करो, यानी कि दोनों के बीच कन्वर्सेशन हो तो हेल्दी हो, गुड हो, ठीक है। नाइसली बातचीत करो आप इनसे। ये पर्सन ऐसा चाहते हैं। और अगर इन्होंने खुद ही मुंह मोड़ लिया है तो आपको भी अपनी लाइफ को चेंज करने की ज़रूरत है, खुद में चेंजेस लाने की ज़रूरत है, आपको अपने पावर को समझने की ज़रूरत है, ठीक है। खुद को किसी और को कंट्रोल करने मत दीजिए कि कोई आपको कंट्रोल कर सके, आपके माइंड को कंट्रोल कर सके, ठीक है। जो जा रहा है छोड़कर जाने दीजिए, और जो आ रहा है उसको एक्सेप्ट कीजिए, या वो कीजिए जिसमें आपकी खुशी है, ठीक है। जो आपका ड्रीम है, जो आप चाहते हो वो कीजिए। तो ये है आपकी रीडिंग। आई होप आपको क्लैरिटी मिली होगी। मैंने दो सिचुएशन बताया है यहाँ पर, जहाँ पर एक सिचुएशन ऐसा है कि आपके पर्सन मुंह मोड़ रहे हैं आपसे, आपसे मूव ऑन कर रहे हैं, ठीक है। उन्होंने आपके साथ रिश्ते को एंड करके चले गए हैं, जिनसे उम्मीद करना सही नहीं है। और कुछ लोग ले आपके पर्सन आपका साथ चाहते हैं, ठीक है। इनको ऐसा लगता है कि आप केयर फ्री, केयरलेस हो रहे हो, आप डोमिनेटिंग, कंट्रोलिंग हो रहे हो, तो चाहते हैं थोड़े से चेंज हो आप इनके लिए, ठीक है।
आप इनको समझो, इन पर ध्यान दो, इन पर फोकस करो। आप और मिलकर इस सिचुएशन में चेंजेस लाए, आपकी लव लाइफ में चेंजेस लेकर आओ, कैसा चाहते हैं। ये है आपकी रीडिंग। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। I hope.